गुजरे हुए पलों को तू याद न कर, जो भाग्य में लिखा है उसकी फरियाद न कर। जो होना है वो होके रहेगा मेरे यार, तू कल की फिक्र में अपना आज को बर्बाद ना कर। कहते हैं ना, अच्छी जिंदगी जीने के लिए चिंता नहीं चिंतन करिए, क्योंकि चिंता चिता को जला देती है। चिंतन और चिंता में, चिंतन और चिंता करना दोनों में अंतर नहीं पता तो कमेंट करना, मैं बताऊंगा। आज का टॉपिक फिलहाल अभी मैं बताने जा रहा हूं Dvighat samikaran। एक वीडियो एक टॉपिक वाली सीरीज है ये। एक बार फिर से इस सीरीज में आपका स्वागत है। वीडियो नंबर 64, quadratic equation का तोड़ फोड़ करना है, इन्हें दो पार्ट में करना है। Dvighat samikaran है तो दो ही पार्ट में होते हैं। बहुपद के बारे में अगर आप जानना चाहते हो बहुत ज़्यादा quadratic के बारे में, तो मैं आपको बता दूंगा कि बहुपद क्या होते हैं, आप कमेंट करके मुझे बताना। फिलहाल आज मैं बहुपद को तोड़ना सिखा रहा हूं बस। जितनी घात होगी मैक्सिमम किसी भी इस तरीके के equation में, वो उसकी क्या कहलाती है, बहुपद की घात कहलाती है। ठीक है, बात को समझ पा रहे हो ना सभी लोग? कोई दिक्कत परेशानी किसी को नहीं है ना? अच्छा चल रहा है, सब बढ़िया चल रहा है, मस्त जबरदस्त। ठीक है, तो चलें। जैसे देखिए कोई भी एक चीज मैंने तोड़ा यहाँ पे, समझना, ये एक प्रकार से क्या है, Dvighat samikaran है भाई साहब, हम्म, quadratic equation. जैसे यहाँ पर मैंने ले लिया मान लो बारह, अब बारह को मैं चार गुणा तीन लिख सकता हूँ। मैंने क्या किया, बारह को दो भाग में तोड़ दिया। मैंने ले लिया मान लो चलो अठारह, अठारह को मैं नौ गुणा दो लिख सकता हूँ, छः गुणा तीन लिख सकता हूँ। तो मैंने क्या किया, इसको दो पार्ट में तोड़ दिया। उसी तरीके से इसको क्या करेंगे, दो भाग में तोड़ना है। बात समझ पा रहे हो ना? तो वो तोड़ फोड़ कैसे होती है वही नियम मैं आज आपको बताऊंगा अगले दस मिनट के अंदर, बहुत अच्छे तरीके से, कम से कम दस एग्जाम्पल बताऊंगा, मतलब पांच एग्जाम्पल। चलो साथ ही मेरे, जैसा कि पहला सवाल था ना, पहले सवाल में बात करूं कि दूसरे से, इसको कैसे करेंगे जानते हो? बताऊं? देखो यहाँ पे जगह कम है, एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स धन तीन है ना, देखो यहाँ पे एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स धन तीन, इसका अगर आंसर की बात करूं तो इसका जो आंसर था वो एक्स माइनस वन एक मूल था, I think यही था। बताता हूं कैसे, देखो इसमें क्या करना है ना, आपको देखना है बड़े ही प्यार से, बिल्कुल इज्जत से। इसको कैसे देखना है, इज्जत और प्यार से। बीच वाला जो नंबर है इसको नोट करना है और जो साइड वाला इसको नोट करना है। यही दो हमारे काम के हैं, बाकी सब बेकाम है। हाँ, बाकी सब बेकार है। तो इसको एक काम करना है कि कोई ऐसी गिनती खोजना है, कोई ऐसी दो गिनती खोजिए जिनको इनको गुणा कर दें तो चार आ जाए। ठीक है, ये क्या करे, गुणा करने पर आए, और उन्हीं दोनों गिनती को अगर हम जोड़ दें तो ये चच्ची आ जाए बगल वाली। ऐसी कोनो दो गिनती खोजो जल्दी से फट से। भाई साहब दो को दो में जोड़ेंगे तो चार तो आ जाएगा, लेकिन हमें गुणा करके चार लाना है, तो दो का दो में गुणा कर दें तो चार हो जाएगा ना। बोलो हो जाएगा कि नहीं? हो जाएगा ना। लेकिन भाई साहब दो का दो में जोड़ेंगे तब वो चार हो जाएगा, तीन लाना है, गड़बड़ है फिर ये। और चार कब आ सकता है?
चार को अगर हम एक में गुणा करें तब वो चार आ जाएगा, लेकिन कैसे होगा फिर वो? उनको जोड़ें तो चार आए और गुणा करें तो तीन आए। अबे यार मैं तुमको सीधे सीधा आंसर बता रहा नहीं, बहुत लंबा हो जाएगा ये। तो वो हो सकता है क्या, जोड़ने पर चार आए ना, तीन और एक, तीन और एक, तीन और एक जोड़ो चार होगा, तीन और एक का गुणा करो तीन होगा, है ना, बात बन गई ना। तो ये दो नंबर है, कौन कौन, तीन और एक, ठीक है। यही चीज में टाइम ज़्यादा लगता है। अगर ये चीज़ आप डिसाइड कर लिए क्या नंबर होंगे तो आप बहुत जल्दी इनको कर सकते हो, बट ये डिसाइड करना बताऊंगा अगले क्वेश्चन में, क्योंकि पहले क्वेश्चन बहुत लंबा हो जाएगा तो कुछ लोग बोर हो जाते हैं। चलो तो क्या करेंगे, चार को मैं लिख सकता हूँ भाई साहब क्या, चार को क्या लिख सकता हूँ, तीन धन एक लिख सकता हूँ कि नहीं। फोर को मैं थ्री प्लस वन लिख सकता हूँ, बाहर से यक्स था तो यक्स लगा दिया, प्लस का थ्री बराबर का जीरो। अब ये यक्स का स्क्वायर माइनस तीन, इस इस यक्स का गुणा दोनों में अंदर में करेंगे तो एक बार तीन यक्स, फिर इसका वन में करेंगे तो क्या होगा, वन एक्स, यानी यक्स। ब्रैकेट के पहले माइनस है इसलिए खुलेगा तो अंदर के चिन्ह चेंज हो जाएंगे, तो ये हो जाएगा माइनस और यक्स और ये प्लस तीन बराबर जीरो। अब क्या करोगे बच्चा, इन दोनों में एक कॉमन लेना है, इन दोनों में एक कॉमन लेना है। इसमें आप देखो यक्स कॉमन ले लोगे तो यक्स माइनस तीन बचेगा, इसमें माइनस वन कॉमन लोगे तो यक्स माइनस तीन बचेगा बराबर जीरो। यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान रखना है कि जब हम कॉमन निकालते हैं ना, कॉमन जब हम निकालते हैं तो जो ब्रैकेट के अंदर बचता है दोनों में सेम चिन्ह और सेम मटेरियल बचना चाहिए, अलग नहीं। जैसे यहाँ माइनस है तो यहाँ भी माइनस, तीन है तो ये भी तीन, अलग अलग होगा ही नहीं कभी भी। अगर अलग अलग हो रहा है तो फिर वो गलत है, गड़बड़ है, कुछ लोचा है, ठीक है। तो ये क्या होगा, x माइनस थ्री एंड ये x माइनस वन बराबर जीरो। आप कह सकते हो इनके दो जो मूल हैं वो x माइनस थ्री और x माइनस वन हो गए, ठीक है। अगर इनके मूल निकालना है कि दो मूल बताओ तो क्या होगा, वैसे फिलहाल मूल नहीं निकालना है यहाँ पर, हमें सिर्फ गुणनखंड करना था, लेकिन मैं वो भी आपको बता दे रहा हूँ। अगर मूल निकालेंगे तो पहला मूल, ये मूल क्या है इसके बारे में आप कमेंट करना तो मैं बताऊंगा। पहला मूल क्या होगा, तीन होगा, और सेकेंड मूल क्या होगा, सेकेंड मूल क्या होगा भाई साहब, वन होगा, ठीक है। लेकिन चूंकि मैं बेसिक से पढ़ाता हूं और मेरी आदत है कोई भी चीज़ को बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन करना, तो जो आंसर आया है सही है कि गलत है हम ये भी यहाँ टेस्ट करके देखेंगे। भले दुए सवाल करें, एक ही सवाल करें, इसका बाकी का चीज़ अगले वीडियो में हो जाएगा, कोई बात नहीं, क्योंकि बहुत बड़ा वीडियो आप देखते नहीं हो। तो इसका क्या आया था फाइनल में, यक्स माइनस तीन आया था, एक्स माइनस वन आया था ना। तो इसको गुणा करो, अगर वही आ जाए जो पहले था तब तो ठीक है। हम्म, चलिए आइए, x को पकड़िए, इनमें दोनों में गुणा करिए। तो x को पकड़ के पहले x में करेंगे तो स्क्वायर हो जाएगा, माइनस माइनस का चिन्ह था। X को पकड़ के वन में करेंगे तो x, ठीक है, बात खत्म। अब इनमें एक चीज और है, x से तो मैंने इसमें इसमें कर दिया बारी बारी, बाकी जो बगल वाला माइनस तीन है उससे भी क्या करेंगे, दोनों में पूरा पूरा गुणा करेंगे। तो माइनस तीन का गुणा x में करेंगे भाई साहब तो माइनस तीन एक्स, और माइनस तीन का गुणा माइनस वन में करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाता है मल्टीपल करने पर तीन, ठीक है, कोई दिक्कत ना। अब आगे देखो, ये x का स्क्वायर माइनस माइनस जुड़ जाता है, माइनस का चार एक्स और धन तीन। बोलो यही तो था, यही तो था जो लेकर हमने शुरू किया था, वही तो था, माइनस ही था फोर एक्स और तीन प्लस में था ना। तो इसका मतलब ये हमारा जो सिस्टम मैंने लगाया सही है, कोई डाउट ना किसी को। देखो भाई दो चार मिनट में कुछ भी हो नहीं सकता है। जो लोग सोचते हैं ना मैथ पढ़ रहे हैं हम आधा मिनट में कर लेंगे, आधा मिनट में कुछ नहीं कर पाओगे, ठीक है, बात समझो, हाँ बात को समझो कि कैसे क्या होता है, समझते चलो। ये हो गया डन। अब आगे देखिए आगे क्या है, इसको कर लोगे ना पक्का, ये भी बता दूं, चलो दस मिनट के अंदर हो जाएगा वीडियो, अच्छा रहेगा यार, मतलब मजा नहीं आती एक आध सवाल में ना, और टाइम तो लग जाता है, जल्दी जल्दी कर दूं तो समझ में नहीं आएगा। इसमें आठ को ऐसा तोड़िए कि जोड़ने पर तो आठ आए और गुणा करने पर आए पंद्रह। बताओ कोई दो गिनती बताओ। जोड़ने पर आठ है, देखो छह और दो जोड़े तो आठ आ जाएगा, लेकिन छह दो का गुणा करोगे तो बारह आएगा। हाँ गड़बड़ है फिर। आठ और कब आएगा, चार का चार में जोड़ेंगे आठ आएगा, लेकिन चार का चार में गुणा करोगे तो पंद्रह नहीं आएगा। भाई साहब पंद्रह आना चाहिए। तो मैं आपको उत्तर पे डायरेक्ट ले चलता हूँ, बाकी ऐसे रख के आप ट्राई करोगे, नहीं समझ में आता तो मैं ये तरीका बताऊंगा। पाँच में तीन जोड़ोगे और पाँच को तीन में गुणा करोगे, पाँच तीन पंद्रह और पाँच तीन आठ, बात बन गई। संख्या क्या हो गई, पाँच और तीन। आओ यक्स का स्क्वायर धन आठ की जगह पर पाँच धन तीन लिखेंगे, बाहर से यक्स धन ये पंद्रह बराबर जीरो। यक्स का स्क्वायर धन ये पाँच का एक्स में गुणा पाँच एक्स, तीन का एक्स में गुणा तीन एक्स धन पंद्रह बराबर जीरो। इसमें यक्स क्या करोगे, कॉमन लोगे, एक्स प्लस पाँच बचेगा, इसमें तीन कॉमन लोगे तो एक्स प्लस पाँच बचेगा बराबर जीरो। ठीक है, कोई डाउट ना। अब एक्स प्लस तीन आपका एक आंसर हो गया और एक्स प्लस पाँच एक आंसर हो गया बराबर जीरो। क्या करना था, समीकरण का गुणनखंड करना था, फैक्टर करना था, तो मेरे प्यारे हो चुका है। बताइए हो चुका कि नहीं। आप इनका उत्तर का जांच कर सकते हो, ये क्या है, इनका दोनों का फिर से गुणा कर लो तो फिर से यही आ जाएगा। मल्टीपल करना जानते हो ना, सिखाया हूँ इसके पिछले वाले वीडियो में, इसीलिए पहले सिखाया हूँ।
एक चीज़ और बता दूं, जितने घात का समीकरण है उसकी जो मूल है वो उतने ही आएंगे। दो घात समीकरण में दो मूल आते हैं, दो मूल मतलब इस तरीके से, ठीक है। जैसे अगर कोई समीकरण मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल, मैं सही सही नहीं लिख रहा हूँ, उदाहरण के तौर पे बता रहा हूँ। जैसे मान लो कि x का क्यूब है धन नौ एक्स है धन x का स्क्वायर धन सात वगैरह वगैरह ऐसे कुछ है, तो इसकी क्या है मैक्सिमम घात तीन है, तो ये क्या है तीन घात समीकरण आप कह सकते हो अगर इसको। तो वैसे फिलहाल ये तीन घात समीकरण है या नहीं है मैं ये एक्सप्लेन अभी नहीं कर रहा हूँ। हम्म? तो इसके तीन मूल आएंगे एग्जाम्पल के लिए, जैसे x plus one, x plus two, x plus तीन। हाँ, अगर चार घात समीकरण होगा तो उसके चार मूल आएंगे। ऐसे जितने घात का समीकरण होगा उसके उतने ही मूल आते हैं, ठीक है, वो उतने ही पार्ट में टूटता है। मैं ये कहना चाहता हूँ, जैसे कोई भी वस्तु जितनी बड़ी होती है उसको उतना ही ज़्यादा छोटा छोटा आप तोड़ सकते हो, है ना। तो उम्मीद करता हूँ कि समझ में आया। कोई डाउट है तो कमेंट करिए। और हाँ, एक चीज़ और चलते चलते कि अभी इसमें सवाल तो बहुत सारे हैं, इनको आप घर से करना, होमवर्क है ये लिख लो जल्दी से यार, टाइम बहुत ज़्यादा हो रहा है। ये भी स्क्रीनशॉट ले लो, होमवर्क है, हो गया, ये भी होमवर्क है। इस तरीके से आप लोग इनको करोगे, चिन्ह देख के घबराना नहीं, सब वही सेम तरीका है। बेसिक गणित का न्यू बैच 10 नवंबर से PVR study ऐप के अंदर लॉन्च हो चुका है। एक बार ऐप डाउनलोड करके ट्राई करें। ज़्यादा जानकारी के लिए नीचे मोबाइल नंबर चल रहे हैं, उन पर संपर्क करें। बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को यहाँ तक देख लिया तो कमेंट में बताना कि आप कहाँ से देख रहे हैं, अपना जिला का नाम यानी डिस्ट्रिक्ट नेम कमेंट करना और वीडियो को लाइक कर देना। भैया चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर पहली बार आए हो।